अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुमैरा मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं Breaking Views. दोस्तों, आज की जो स्टोरी है उसके दो एस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि अगर आप मोबाइल ऐप कोई भी है जो यूज़ कर रहे हैं तो उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। और जो दूसरा इसका अहम पहलू है वो ये है कि जब भी आप इस तरह की कोई भी ऐप यूज़ करते हैं, जैसे टिकटॉक है, बीगो है, आजकल स्नैक जो ऐप है वो भी बहुत इन है, इस तरह की जब भी आप कोई ऐप यूज़ करते हैं तो लोगों के ऊपर बिल्कुल भी ब्लाइंड फेथ ना करें और अपनी फैमिली के ऊपर जो है वो ट्रस्ट करें, अपनी फैमिली को इसके अंदर ज़रूर इन्वॉल्व करें। आज की जो स्टोरी है वो सुन के आप मेरे इन दोनों एस्पेक्ट को उतनी ही इंपॉर्टेंस देंगे जितने कि मैं दे रही हूँ। दोस्तों, अगर आपकी फैमिली में से आपकी बहन, बेटी या ख़ुद आप टिकटॉक पर वीडियोस बनाते हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से एक 22 साल लड़की की टिकटॉक पर वीडियो बनाना उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती बन गई थी। और एस्पेक्ट्स वही हैं दो कि अपने फैमिली को भी इन्वॉल्व करना, अपनी फैमिली के ऊपर भी ट्रस्ट करना, उसको एतमाद में लेना, और दूसरी बात यह कि उस ऐप के बारे में सब कुछ जानना और लोगों के ऊपर कभी ब्लाइंड फेथ ना करना। दोस्तों, जिस मुतासरा लड़की के बारे में आ, मैं आपको बताने जा रही हूँ उसकी दरख्वास्त पर हम उसका असली नाम बताए बगैर आपको उसका फ़र्ज़ी नाम अनम बता रहे हैं। दोस्तों, 22 साल अनम लाहौर के इलाका गार्डन टाउन में वाक़ गर्ल्स कॉलेज में पढ़ती थी और उसकी एक दोस्त थी जिसका ये कहना था कि उसकी आवाज़ बहुत प्यारी थी। उसकी दोस्तों ने उसे मशवरा दिया कि वो टिकटॉक पर अपना अकाउंट बनाकर वीडियोस लगाया करे, क्योंकि उसकी दोस्त भी ऐसी थी जिसे मशहूर होने का बहुत शौक था। उसको अपनी दोस्त का ये मशवरा पसंद आया, उसने ऐसा ही किया। लेकिन शुरू शुरू में अनम जो भी वीडियोस बनाती थी उसे पब्लिक नहीं करती थी, यानी उसको अवाम नहीं देख सकते थे, वो अपने लिए ही वो वीडियोस बनाती थी। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरता गया और उसके साथ साथ उसने वीडियोस को पब्लिक करना भी शुरू कर दिया। अब अनम का ये कहना है कि काफ़ी अरसा जब गुजर गया, यानी काफ़ी माह गुजर गए, तो उसके बावजूद भी अनम को कोई ख़ास पजीराई नहीं मिली थी। जैसा कि हमने इससे पहले भी टिकटॉक के बारे में जो भी स्टोरीज़ की उसके बारे में हमने यही बात की कि ज़्यादा व्यूज़ का लालच और फिर दूसरे नंबर पे पैसों का लालच इंसान को बर्बाद कर देता है। उसके बाद एक दिन ऐसा हुआ कि अनम के साथ कराची से एक लड़की जिसका नाम सोनिया शेख था, उसने राबता किया और कहा कि हमारे ब्रांड की प्रमोशन के लिए वीडियोस बनाकर अपने टिकटॉक अकाउंट पर लगा दिया करें। दोस्तों, बहुत दफ़ा ऐसा होता है जो सेलिब्रिटीज़ होती हैं, कुछ न्यूज़ एंकर्स होते हैं, कुछ प्रोग्राम एंकर्स होती हैं, कुछ शोबीज़ की जो सेलिब्रिटीज़ होती हैं, उनको इसी तरह की ऑफ़र्स आती हैं और ये कोई मायूब बात नहीं है। जब आप एक पब्लिक फिगर बन जाते हैं, जब आप इस तरह की ऐप्स के ऊपर आते हैं, आप अपनी वीडियोस दिखाते हैं, आप अपना टैलेंट दिखाते हैं, तो ऑब्वियसली लोग आपको पसंद करते हैं और इस तरह की ऑफ़र्स आपको आती हैं कि कभी आप क्लॉथिंग ब्रांड आपसे राब्ता करते हैं, कभी शू ब्रांड आपसे राब्ता करते हैं, मेकअप प्रोडक्ट्स वाले, ज्वेलरी वाले आपसे राब्ता करते हैं कि आप हमारे प्रोडक्ट्स पहने और उसमें आप वीडियोस बनाएं। तो ये कोई गलत बात नहीं थी। अनम का कहना है कि मुझे एक वीडियो के बदले उसने पाँच हज़ार रुपये देने की ऑफ़र की, जो कि मुझे बहुत माकूल लगी और माकूल भी थी, इसमें कोई ऐसी गलत बात भी नहीं थी और फौरी तौर पर उसने उसे कबूल भी कर लिया। सोनिया शेख क्योंकि उसने उसे पैसे देने का लालच दिया था और उसने पैसे उसको पहले अदा कर दिए थे, इसलिए अनम का ये कहना है कि मेरा सोनिया पर एतमाद जो था वो कायम हो गया था। इसके बाद सोनिया हर माह मुझे तीन से चार वीडियोस बनवाती थी और पैसे भेज देती थी। जल्द ही चंद हफ्तों में मैं और सोनिया अच्छी दोस्तें बन गई, अनम का कहना है। और फिर देखते ही देखते उनका ये कहना था कि हमारी दोस्ती बहुत गहरी होती चली। यहाँ यहाँ पर वो एलिमेंट आ जाता है एतमाद का, ट्रस्ट का। एक दिन सोनिया ने मुझे कहा कि मुझे तुम्हारी कुछ तस्वीर की ज़रूरत है क्योंकि हमने अपने ब्रांड की प्रमोशन के लिए बतौर मॉडल आपसे काम लेना है। ये काम तो वो पहले भी टिकटॉक के ऊपर कर रही थी, इसलिए उसे ये काम बुरा नहीं लगा। अनम का कहना है क्योंकि मॉडलिंग का शौक़ उसको बचपन से ही था और हर लड़की को ही होता है कि जब हम टीवी पर देखते हैं मॉडल्स को रैंप वॉक करते हुए और ख़ूबसूरत कपड़े पहन के चमकीले भड़कीले और हाई हील्स पहन के चलते हुए, तो हर लड़की का के दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती है कि वो भी इसी तरह से मॉडलिंग करे। इसी तरह अनम का भी यही कहना था कि मुझे बचपन से शौक़ था, इसलिए उसने इस बार भी बग़ैर कुछ सोचे समझे इस ऑफ़र को कबूल कर लिया और अपना मुकम्मल फ़ोटोशूट भेज दिया। अनम ये भी कहती है कि जब मैंने फ़ोटोशूट भेजा तो उसके बदले सोनिया ने मुझे पचास हज़ार रुपये दिए। ये लम्हा फ़िक्रिया है, ये वक्त था सोचने का कि अभी फ़ोटोशूट शुरू नहीं हुआ है तो पहले पैसे क्यों भेज दिए गए। यहाँ पर ज़रूरत थी अनम को कि वो अपने फैमिली मेम्बर्स को एतमाद में लेती। जाहिर है अभी सोनिया के ब्रांड का शूट होने के लिए उसे बुलाया नहीं गया था। चंद गुजर चंद दिन गुजर गए ऐसे ही। उसके बाद अनम ने सोनिया से पूछा कि आपने पैसे तो भेज दिए हैं लेकिन काम नहीं करवाया, जिस पर सोनिया ने ये कहा कि जल्दी काम शुरू कर दिया जाएगा। अलबत्ता कई हफ्ते गुजर गए, वो काम, वो जो प्रमोशन थी वो नहीं करवाई गई अनम से। अलबत्ता वीडियो कॉल्स पर एक दोस्त होने के नाते सोनिया मुझसे बात करती रही और मुझसे मेरे दिन भर की तसावीर मंगवाती रही। यहाँ पर भी गलत किया अनम ने। दिन भर की तसावीर किस लिए मंगवा रही थी? क्योंकि वो टिकटॉक पर वीडियोस बनाती थी तो वो काफ़ी था, लेकिन दिन भर की तसावीर किस लिए कि इस वक्त आप क्या कर रही हैं, इस वक्त आपकी रूटीन क्या है, और वो भी भेजती चली गई। पैसों का भी लालच था, दोस्ती भी अच्छी हो चुकी थी, ट्रस्ट भी डेवलप हो गया था। अनम का कहना है कि मैं भी सोनिया को दोस्त समझती थी और अपनी तमाम तस्वीर उसको भेज देती थी, हत्ता कि वीडियो कॉल्स पर भी बात होती रहती थी, यानी कि वो कोई फेक लड़की नहीं थी सोनिया, उससे वीडियो पर उससे बात हो रही थी और बदले में बगैर कुछ काम किए सोनिया मुझे पैसे भी देती रही। ये भी एक सोचने की बात है कि बगैर किसी काम पे आ, बगैर किसी काम के सोनिया पैसे क्यों दे रही थी, उसकी क्या वजह थी। उसको सोचना चाहिए था कि जब मैं कोई काम नहीं कर रही तो सोनिया मुझे पैसे क्यों दे रही है। लेकिन चूंकि लालच है बढ़ता जा रहा था। एक दिन अनम का यह कहना है कि मैं अपने कॉलेज में थी तो सोनिया ने मुझे फ़ोन किया और कहा कि अगर तुम घर बैठकर और ज़्यादा पैसे कमाना चाहती हो तो मेरे साथ एक प्राइवेट वीडियो ग्रुप का हिस्सा बन जाओ। इसमें काम ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ेगा, लेकिन बस कुछ लोगों से ऑनलाइन बातचीत करना होगी। कहने को तो ये एक ऑनलाइन ग्रुप था, लेकिन हकीकत में ये एक डेटिंग ऐप थी जिसके बारे में अनम को शायद ना पता हो। इस ऐप में काम करने के बदले एक हज़ार डॉलर मिलते थे। नाज़रीन, एक हज़ार डॉलर कोई छोटी रकम नहीं है। आपने किसी से बातें करनी है और आपको एक हज़ार डॉलर मिल जाएंगे। अनम का कहना है कि शुरू में तो इस ग्रुप में नॉर्मल बातें होती रहीं, लेकिन एक माह के गुजर जाने के बाद सोनिया ने मुझे उस ग्रुप के प्रीमियर मेंबर में शामिल कर दिया। अब प्रीमियर मेंबर क्या है इसके बारे में आपको बताते हैं। जब वो प्रीमियर मेंबर बन गई तो वहां पर पैसे भी एक हज़ार डॉलर के बजाय तीन हज़ार डॉलर मिलते थे। यहाँ पर बात वही है कि लालच है जो दिन ब दिन बढ़ता गया और काम भी फ़कत सिर्फ गुफ्तगू की हद तक महदूद नहीं रहा था, बल्कि इसमें आपको ओरल सेक्स करके लोगों को ऑनलाइन खुद लज्जती फराहम करना होती थी। अनम कहती है कि सोनिया ने बताया था कि ऑनलाइन ऐप में होने वाली गुफ्तगू ऑडियो वीडियो किसी भी सूरत रिकॉर्ड नहीं हो सकती थी। यहाँ पर एलिमेंट आया ट्रस्ट का। फिर से अनम ने सोनिया के ऊपर ट्रस्ट किया, इसलिए अनम का ये कहना था कि मैं बगैर किसी खौफ के लोगों के साथ गुफ्तगू करती रही। यहाँ पर भी वो गलत थी कि क्यों वो इस तरह की नाजेबा गुफ्तगू लोगों से करती रही सिर्फ पैसों के लालच के बारे में। लेकिन बाद में हकीकत खुल गई और हकीकत उसके बरक्स थी। अनम का कहना है कि मेरी तमाम तर गुफ्तगू रिकॉर्ड हो रही थी। एक दिन सोनिया ने मुझे फ़ोन किया और कहा कि तुम्हारी तमाम गुफ्तगू और तसावीर मेरे पास मौजूद है, तुम्हारे पास अब दो ही ऑप्शन है, या तो जैसा मैं कहती हूँ वैसा करो या फिर मुझे पचास लाख रुपए दे दो। यहाँ पर अब ब्लैकमेलिंग का काम शुरू हो चुका था। अनम का कहना है कि सोनिया ने कहा कि अगर मेरे साथ काम करना चाहती हो तो मैं तुम्हें दो दिन के लिए कराची बुलाऊंगी और तुम्हें आना होगा। अनम का कहना है कि मैंने सोनिया के सामने अपनी बेबसी का बहुत इजहार किया, बड़े रोने रोए, बड़ा वास्ता दिया, लेकिन उसने मेरी एक ना सुनी। आखिर तंग आकर अनम का ये कहना है कि मैंने सारा मामला अपनी दोस्त के भाई को बता दिया जो कि एफ आई ए में मुलाजिम था। मेरे दोस्त के भाई ने मेरी काफ़ी मदद की, उन्होंने मेरे घर वालों को भी समझाया और मुझे सोनिया से बात जारी रखने का मशवरा दिया ताकि किसी किस्म का कोई शक ना हो सके और कराची जाने का मशवरा दे दिया। अनम का कहना है कि मैंने सोनिया को बताया कि मैं कराची आ रही हूँ और तुम्हारी बात मानने के लिए भी तैयार हूँ। जैसे ही अनम कराची पहुंची तो सोनिया ने उसे टैक्सी भेजी और एक निजी होटल में आने को कहा।
यहाँ पर अनम का ये कहना है कि मैं टैक्सी की मदद से निजी होटल में पहुंची, लेकिन वहां सोनिया मौजूद नहीं थी। लेकिन थोड़ी ही देर में दो लोग उसके कमरे में आ गए जिन्हें सोनिया ने भेजा था। वो उसके साथ कोई भी नाजेबा हरकत करते इससे पहले प्लान के मुताबिक एफआईए के हुक्काम भी उस कमरे में पहुंच गए और उन्होंने पहले उन दो लड़कों को गिरफ्तार किया और फिर सोनिया और उसके साथ जुड़े हुए उस गिरोह को भी गिरफ्तार कर लिया जो कई नौजवान लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका था। इसी तरह नाजरीन सोनिया और उसके गिरोह को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया गया। ये तो अनम थी जिसको कोई एफआईए का अहलकार मिल गया, उसके कोई जानने वाले थे या उसने उनको ऊपर एतबार किया या अपनी फैमिली को बाद में बता दिया। बहुत सारी लड़कियां ऐसी होती हैं जो अपनी फैमिली को कुछ नहीं बता सकती और इस ब्लैकमेलिंग की भेंट चढ़ जाती हैं। सोचिए अगर वहाँ पर एफआईए के अहलकार ना आते, जो जैसी कराची पहुँची थी अनम, तो उसके साथ क्या होता। ये आपके साथ भी हो सकता है, ये मेरे साथ भी हो सकता है। टिकटॉक, बीगो, स्नैक या कोई भी ऐप आप यूज़ कर रहे हैं तो उसके यूज़र के साथ ये हो सकता है। दोस्तों, आपकी इस हवाले से क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर आगाह कीजिएगा और अगर आपको ये खबर पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा और ख़बरों की तेज़ तर अपडेट के लिए Breaking Views को सब्सक्राइब कीजिएगा।